ज्वालामुखी के लगडू में लोक निर्माण विभाग ने दबंगई से वन भूमि से ही नई सड़क का निर्माण किया, जिसमें दर्जनों चीड़ के पेड़ों की बलि दी गई। वन विभाग इसे खजूर बता रहा है, लेकिन न तो वन विभाग के अधिकारी मुँह खोल रहे हैं और न ही पीडब्ल्यूडी के। दोनों विभागों के अधिकारी अपनी अपनी नौकरी बचाने के चक्कर में हैं। यहाँ निर्माण बाबा बडोह से लगडू तक नई सड़क का हो रहा है, लेकिन सबसे बड़ा सवाल यह भी है कि आखिर सड़क बनाने की एनओसी किसने जारी की? अगर एनओसी नहीं है तो यह सड़क कैसे बनी? उधर ग्रामीणों द्वारा यह भी बताया जा रहा है कि यह सड़क भाजपा की संगठन मंत्री पवन राणा के घर से होकर जाती है, इसलिए इतनी जल्दी नियमों को दरकिनार करते हुए सड़क व पुल का निर्माण हो गया। वहीं दूसरी तरफ खफा ग्रामीण बुजुर्ग ने तो यहां तक कह दिया कि यहाँ काले पानी की सजा काटने को मजबूर हैं। वहीं इस पूरे प्रकरण में लगड़ू के ही तली व खडियाणा गांव के लोग भी प्रदेश सरकार से नाराज हो गए हैं। नाराजगी की वजह से भी वाजिब है। यहाँ वर्ष उन्नीस सौ अठानवे से प्रस्तावित सड़क व पुल का निर्माण न करते हुए पीडब्ल्यूडी ने नया रोड निकाल दिया, जिससे लगभग 80 परिवारों को फायदा पहुंचाने वाला रोड न बनाकर विभाग ने सिर्फ एक ही परिवार को फायदा पहुंचाने के लिए दर्जनों पेड़ों को काट डाला। ग्रामीणों की यह रुसवाई भी है कि उन्होंने आखिर वर्षों से बीजेपी को वोट क्यों डाला। वहीं अब इस पूरे प्रकरण को ज्वालामुखी भाजपा विवाद से भी जोड़कर देखा जा रहा है। यह भी कहा जा रहा है कि तली व खरियाणा गांव के लोग विधायक रमेश धवाला के समर्थक हैं, इसलिए उनको यह खामियाजा भुगतना पड़ा।
मैं मनमोहन सिंह उप प्रधान लगड़ू पंचायत और मैं पार्टी से भी कम से कम तीस वर्षों से जुड़ा हुआ हूँ। आज जो दिक्कत हमारे खड़ाना गांव और तड़ी गांव में आई वो ये है कि जो पुल जो है वो चेंज किया गया है, इसकी वजह से ज़्यादा दिक्कत आई है, क्योंकि ये जो पुल बन रहा है सिर्फ एक ही परिवार को, एक ही परिवार के लिए बनाया जा रहा है। इसमें कम से कम सौ चील के पेड़ जो फॉरेस्ट लैंड में काटे गए, जो हमारे तड़ी गांव के लोग उस हमें बोलते हैं कि हमें भी वायदा था सड़क का, तो हमें इस पर ऐतराज होना, चुप होना पड़ता है, क्योंकि इस जहाँ पे पेड़ काटे गए हैं वो आप लोगों ने देखे हैं और आज मौके पे भी आप लोगों ने फोटो भी लिए हुए हैं। तो जितना कटाई का खर्च आ गया यहाँ पे जहाँ तले पुल बन रहा है, इतने में ये पुल बन के हो सकता है लगड़ू सड़क भी पक्की हो जाती। और ये लगड़ू, ये जो तड़ी गांव और ये जो हमारे लोट खड़ियाना गांव के हैं, इनकी जो नाराज़गी है वो सही है। और मैं चाहूँगा अगर ऐसा ही होता रहा, हमारे हम भी पार्टी के वर्कर रहे, अगर ऐसा ही होता रहा कि परिवार को बेनिफिट मिलते रहे तो आने वाले समय में आप पंचायत वोटिंग भी आ रही है और बाईस में चुनाव भी आ रहे हैं, तो इसका सामना जो है पार्टी को भी करना पड़ेगा और हमें भी भुगतना पड़ेगा। तो मेरी यही विनती है आपसे कि ये जो पुल जो पुराना है वहीं बने,
अठहत्तर वर्षीय बुज़ुर्ग ने बताया कि सड़क के बिना हमें बहुत ज़्यादा समस्या है। यहाँ डिलीवरी केस हो तो सड़क के बिना चल नहीं सकते हैं। बुज़ुर्ग ने कहा कि उनके पास बहुत ज़्यादा कागज़ पड़े हैं, जिन पर मुख्यमंत्री से लेकर प्रधानमंत्री को लेटर भेजे गए हैं, लेकिन आज दिन तक किसी ने भी कोई सुनवाई नहीं की।
मैं गाँव लोअर बस्ती खजाना का निवासी हूँ और मेरी उम्र इस वक्त सेवेंटी एट तक पहुँच गई है और मैं सांस का मरीज़ भी हूँ। यहाँ से कहीं भी आने जाने के लिए हमें कोई भी सुविधा नहीं, सड़क के बिना कोई सुविधा नहीं। कहना यहाँ कहीं डिलीवरी केस होते हैं, कहीं मरीज़ होते हैं तो दस किलो, दस मीटर नहीं चल सकते पैदल। तो सड़क के बिना हमें बहुत सारी समस्या का सामना करना पड़ता है। कोई भी सरकार हमारे लिए इस रोड के लिए कोई भी सुनाई नहीं करती है। हमारे पास, मेरे पास इतने कागज़ पड़े हैं, लिखा पढ़ी की है, मुख्यमंत्री के लेटर हैं, प्रधानमंत्री का भी है और कोई भी सुनाई नहीं करता है। मेरे पास पड़े हैं का ये परसों ये हाँ
नहीं आपका रोड नहीं बना दूसरा बन गया क्या कारण है?
ये हमारे रोड को छोड़कर दूसरा रोड बना, वो उसका हमारे लिए हमें उसका कोई बेनिफिट नहीं है।
कौन बना रहा है?
हमें ये रोड चाहिए, सरकार चाहे जहाँ भी सरकार का हमें समाधान कोई भी अजय देने तक कोई नहीं मिला। जो है वो पल्ली तरफ़ जाते हैं, पल्ली तरफ़ गान करते हैं। और एक आदमी का कहना है कि ये यहाँ पर रिपेयर के लिए एक ड्राइवर आया, उसके, उससे मेरी बात हुई तो उसने कहा यह सड़क कभी नहीं बनेगी, जो पवन राणा करेगा वही होगा।
ऐसा
हाँ, जो पवन राणा करेगा वही होगा। बोले ये सड़क तुम्हारी नहीं बन सकती है, ना बनेगी ना बनने देंगे।
ये कौन है कौन है पवन राणा?
हैं
पवन राणा कौन है?
पवन राणा भाई मंत्री है केंद्र का, पता नहीं कौन है, कौन मंत्री है हमें तो पता नहीं है, यहाँ कभी आया नहीं है ना मैं इधर कभी गाँव में विवाह शादियों में देखा उसको।
हाँ हाँ। तो आपके तो पड़ोसी हैं वो आपके वहीं से रोड बन रहा है।
है जी
आप बोल रहे हैं हम जानते नहीं है।
नहीं जानते हैं हमने, बुजुर्ग आदमी है, आना जाना बड़ा मुश्किल है बिना गाड़ी से, और गाड़ी हो तो सड़क नहीं है,
अच्छा।
जी भाई आइए तो हाँ लीजिए सड़क बारे कराना
पानी की जेल है हर हर आदमी को। सड़क के ना होने से हमें तो काली पानी की जेल है।
चलाई तो सारे न।
खड़ियाना की महिला ने बताया कि सड़क और पुल न होने की वजह से बच्चों को बरसात के दिनों में स्कूल भेजने में काफ़ी दिक्कत होती है। उन्होंने कहा कि कुछ लोग बोल रहे हैं कि यह सड़क इसलिए नहीं बनाई कि फॉरेस्ट में आती है, लेकिन जो दूसरी सड़क बनाई वो भी वन भूमि में है, वहाँ सड़क कैसे बन गई।
मेरे गाँव का नाम लोअर खड़ियाना है। हमारी ये समस्या है कि हमें सड़क और पुल, बच्चों को ज़्यादा समस्या होती है बरसात के दिन, बच्चे स्कूल नहीं जा पाते हैं। हफ़्ता हफ़्ता भर छुट्टियाँ होती हैं।
और बारिश बहुत होती है तो आना जाना मुश्किल हो जाता है। बस यही समस्या हमारी, बस पुल और सड़क दोनों चीज़ें बन जाए।
सड़क के बिना हमारे हज़ारों कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है।
पहले बन रहा था, अब क्यों नहीं बन रहा है?
अब ऐसे नहीं बन रहा है, बोल रहे हैं कि आपकी सारी ज़मीन जो है फॉरेस्ट में आती है। तो हमें ये बताएँ कि फॉरेस्ट में आती है ज़मीन तो और भी कई सड़कें बन रही हैं तो वो वहाँ भी फॉरेस्ट की ज़मीन होगी, वहाँ कैसे बन रही हैं सड़कें?
मैं लोअर मार्ग खड़ियाना की रहने वाली हूँ। सर, हम सबसे ज़्यादा ये ज़रूरत है सड़क और पुल की। जो हमारे बच्चे छोटे छोटे हैं, आप इनका भविष्य देख लो कि ये अब हम इनको कैसे स्कूल पहुँचाएँ। कभी कभी हमें इनको लेकर पार सड़क में जो हमारे रिश्तेदार हैं, उनके यहाँ रहना पड़ता है। कभी यह हम हो जाता है कि हम बच्चों को कैसे पार कराएँ या हम इधर पहुँचाएँ। तो सबसे ज़्यादा हमें यही है कि जो हमारे पुल का काम लगा हुआ है, वो फिर से स्टार्ट हो। जो ठेकेदार है, वो हर साल आते हैं, थोड़ा सा काम करते हैं और फिर चले जाते हैं। फिर हमारे मन में एक उम्मीद जाग जाती है कि हमारे पुल का काम लगा है। हम बार बार देखने जाते हैं कि कितना हुआ, कितना नहीं हुआ। तो हमें यही उम्मीद है।
ये पुल इस ये
सर, हमें यही है सरकार से कि हमें कहीं भी जोड़ें, लेकिन हमें पुल और सड़क बननी चाहिए।
आरएसएस कार्यकर्ता सुशील शर्मा ने हिमाचल प्रदेश सरकार को आड़े हाथों लिया है। उन्होंने कहा, यूँ तो सरकार बजट का रोना रोती है। उन्होंने कहा कि यहाँ सरकार ने केवल एक व्यक्ति के लिए करोड़ों रुपए खर्च कर दिए, जो सड़क बडोह से बन रही है। यह खड़ियाना गाँव से होकर जाएगी और सड़क व पुल का सर्वे भी पुराना हो चुका था। सुशील शर्मा ने कहा कि भाजपा के संगठन मंत्री पवन राणा को लाभ पहुँचाने के लिए हिमाचल सरकार ने उस सर्वे को पलट दिया। वहीं अब संगठन मंत्री के घर के सामने पुल व सड़क बनाई जा रही है। वहीं दूसरी तरफ़ अस्सी परिवारों के गाँव को दरकिनार कर दिया व एक परिवार को लाभ पहुँचाने के लिए सड़क व पुल भी बदल दिया गया। वहीं सुशील ने नई बन रही सड़क में सैकड़ों चीड़ के पेड़ काटे जाने का दावा भी किया।
बड़ो और लगड़ू के बीच में एक तली खड़ियाना गाँव है, वहाँ पर आए हैं इन लोगों की समस्याएँ सुनने के लिए। यूँ तो हिमाचल सरकार बजट का रोना रोती है, लेकिन आज मैं आपके इस चैनल के माध्यम से एक ऐसा खुलासा कर रहा हूँ कि ये हिमाचल सरकार अपने एक व्यक्ति के लिए करोड़ों रुपया खर्च कर रही है। ये जो खड़ियाना गाँव है, बड़ो से जो सड़क बन रही है लगड़ू के लिए, वो खड़ियाना गाँव से होके जाएगी।
सर्वे पुराना हो चुका था, पुल का भी सर्वे हुआ था, लेकिन ये जो तली में एक व्यक्ति भारतीय जनता पार्टी में संगठन मंत्री है, इस व्यक्ति को लाभ पहुंचाने के लिए हिमाचल सरकार ने उस सर्वे को पलट दिया और वो पुल भी चेंज कर दिया। इसके बिल ये जो संगठन मंत्री जी हैं, इनके घर के सामने वो पुल बनाया जा रहा है और ये कोई सत्तर नहीं, मैं कहूँगा कोई अस्सी नब्बे परिवारों का गांव है, उसको दरकिनार कर दिया गया है और एक परिवार को लाभ पहुंचाने के लिए वो सड़क भी चेंज कर दी गई है और वो पुल भी चेंज कर दिया गया है। और ये जो संगठन मंत्री जी हैं, इनके घर के पास
क्या नाम है संगठन मंत्री का जी?
पवन राणा, ये जो संगठन मंत्री जी हैं, इनके घर के पास जो सड़क अभी बन रही है, नई नई सड़क जो बन रही है, वहाँ सैकड़ों चील के पेड़ जो हैं वो काटे गए हैं, क्योंकि हिमाचल सरकार का जो जंगल का कानून है उसमें एक भी पेड़ काटना बहुत गुनाह है। अगर एक पेड़ आप काटते हैं तो उसका हजारों रुपया जुर्माना आपको भरना पड़ता है। तो अगर ये सारे पेड़ मिला दिए जाएं तो लाखों रुपए की रिकवरी बनेगी। जिस किसी ने भी ये के पेड़ किसके इशारे के ऊपर कटवाए हैं, ये जांच का विषय है। और वो उस सड़क के किनारे करोड़ों रुपए के डंगे लगवाए जा रहे हैं और वो डंगे मैं नहीं कहूँगा कि वो बरसात तक टिकेंगे। वो बड़ा स्लाइडिंग एरिया है, वहाँ साल भर स्लाइडिंग चलती ही रहती है, वो कभी रुकेगी नहीं। और जहाँ जो सेफ एरिया था, जहाँ से अच्छा सर्वे हुआ था और वो अस्सी नब्बे गाँवों को उनको लाभ भी मिलना था और स्लाइडिंग का कोई खतरा नहीं था, उस सड़क को उन्होंने बंद करके इस नई खतरे वाली सड़क को बनाया है और करोड़ों रुपया खर्च इस परिवार के लिए किया गया।
PLTV news bureau report, Kangra.